डिश्टोकिया, डिफिकल्टी इन बर्थ, या बक्रियों के पेट में अगर बच्चा मर जाए, बच्चा फूल जाए, बच्चा निकाश ना हो, तो क्या करें, कैसे करें? नमस्कार दोस्तों, इसी बिसे में आज मैं चर्चा करने वाला हूँ इस वीडियो में, और पूरी जानकारी देनी की कोशिश करूँगा आपको, ये जो आप बक्री देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये पूरा पेट फूला हुआ है, पूरा चिला रही है, बेचैन है, बहुत पर प्रेशान है ये बक्री, ये देखें, ये इसमें जो है, इसके बच्चे को देखा जा रहा है, बच्चे को निकालने का प्रयास किया जा रहा है, हिस्ट्री से, केस हिस्ट्री से ये पता लगा है, कि ये तीन दिन पहले ये बच्चा मरा है, और बच्चा मरने के बाद जो ह पेट में बच्चा फूल चुका है, बगरी बेचयन हो रही है, जोर लगा रही है, लेकिन बच्चा निकल नहीं पा रहा है। कि फोर से खीच के बच्चे को निकाला गया रहा है क्योंकि बच्चे में सूजन आ चुका है बच्चा आ नहीं रहा, ये देखिए कितने मेहनत इसमें किया गया है, कितने मेहनत से ये बच्चा बाहर आ गया, दो बच्चा ये बकरी दी है, बच्चा निकालने के बाद इस बकरी को बचा लिया गया है, बहुत ही सिरियस कंडिसन का ये केस था, होता ये है कि दिहात में ज बकरी अभी खाना खाने लगीगी, पूरी आराम महसूस कर रही है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको आराम मिल गया है, ये बेजवान खत्रा से बाहर आ चुका है, नहीं तो इस कंडिशन में इसकी जान भी जा सकती थी, किसान भाईयों से अनुरोध हैं कि ऐसा situation अगर आपको नजर आए, तो कोताई ना करें, लापरवाही ना करें, क्योंकि किसी बेजवान का जान भी जा सकता है, इस तरह के cases में, और जाता भी है, क्योंकि बच्चे में ज्यादा सूजान आने के बाद, बच्चा बाहर आना बहुत मुस्किल हो जाता है, और बकरी सर्भाइ तो लाइक सब्सक्राइब करें, धार